नमस्कार, एक और टिप्पणी के साथ मैं अतुल चौरसिया। गंगा से लेकर यमुना के किनारों तक तहजीब के नाम पर कुछ बचा नहीं था। चहुओर मारो काटो का कोरस गूंज रहा था। धृतराष्ट्र पूरे देश में चल रही इस अराजकता से वाकिफ थे, इसलिए चुप्पी साधे चिंता में घुले जा रहे थे। दरबारी और संजय धृतराष्ट्र की इस चिंता के चलते चिंता में थे। धृतराष्ट्र ने पूछताछ वाले अंदाज में संजय से कहा, फिलहाल आर्यावर्त के हालात क्या हैं? अभी भी हाली मवालियों की पौ बारह है या हालात कुछ काबू में आए? संजय ने तार बेतार संपर्क से जानकारी हासिल की और धृतराष्ट्र के सामने प्रसारित कर दिया। महाराज, ताजा मोर्चा हस्तिनापुर में खुला है। Hanumanjayanti का जलूस निकाल रहे लोगों का टकराव मुसलमानों से हो गया। धृतराष्ट्र यह सुनने के बाद एक बार फिर से किसी चिंता में पड़ गए। देश के अलहदा हिस्सों से आ रही मारकाट की घटनाएं उनके दिमाग में किसी फिल्म की तरह चलने लगी। सोचते सोचते अचानक से धृतराष्ट्र वर्तमान में लौटे और फुंफकारते हुए बोले, डंकापति की क्या सूचना है? उनकी नाक के नीचे खुला खेल फर्रुखाबादी कैसे चल रहा है? संजय ने कहा, मलाई का मसला है महाराज, इसलिए डंकापति ने सुविधाजनक चुप्पी ओढ़ ली है। धृतराष्ट्र का मूड पहले से ही खराब था, इसलिए वो उखड़ते हुए बोले, साफ साफ बात कहो। तब संजय ने सहमते हुए कहा, आर्यावर्त में आठ सालों से हिंदू हृदय सम्राट डंकापति की सरकार है। बहुत से सूबों में भी उन्हीं का राज है। इसके बावजूद बहुसंख्यक हिंदू खतरे से बाहर नहीं निकल पा रहा। डंकापति की पूरी कोशिश है कि हिंदू खतरे से बाहर निकलने न पाए, क्योंकि खतरे में पड़ा हिंदू डंकापति के बहुत काम का सामान है। चुनावों में उसका भरपूर इस्तेमाल होता है। धृतराष्ट्र बीच में कूद पड़े, क्या इन हिंदुओं ने अपना दिमाग ताखे पर रख दिया है? संजय ने कहा, जी महाराज, आप खुद ही सुनिए।
क्या लगता है कि लाउड स्पीकर मुद्दा है या महंगाई मुद्दा है?
मुद्दा जो है लाउड स्पीकर का है, महंगाई का कोई मुद्दा नहीं है।
संजय जारी थे। दरअसल इन लोगों को डंकापति ने ज़ॉम्बी में बदल दिया है। इनमें दिमाग नहीं, सिर्फ ताकत बची है। धृतराष्ट्र ने पूछा, और डंकापति की चुप्पी पर कोई नहीं बोल रहा? संजय ने कहा, लंबे समय बाद डंकापति पर कांग्रेस की अगुआ ने तीखा हमला बोला है। उन्होंने एक लेख लिखकर डंकापति की मौन सहमति को कटघरे में खड़ा किया है। वो कहती हैं, डंकापति भारत की विविधताओं के संदर्भ में बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन यह एक कटु सत्य है कि उनकी सरकार के कार्यकाल में सदियों से हमारे समाज को परिभाषित और समृद्ध करने वाली विविधताओं का इस्तेमाल हमें बांटने के लिए किया जा रहा है और साथ में आपसी दुश्मनी को भी लगातार बढ़ावा दिया जा रहा है। यह सुनकर धृतराष्ट्र को थोड़ा चैन मिला। उन्होंने कहा, इससे कुछ खास फर्क पड़ा? संजय ने कहा, कुछ खास तो नहीं, लेकिन इतना फर्क जरूर पड़ा है कि आत्मसमर्पण कर चुके तमाम क्षेत्रीय क्षत्रपों में भी थोड़ी जान आ गई और उन्होंने भी डंकापति को कुछ ज्ञान की बातें बताई। तेरह क्षत्रपों ने साझा बयान जारी कर कहा है कि वो डंकापति के रवैये से हतप्रभ हैं, समाज में खुलेआम धार्मिक कट्टरता को बढ़ावा दे रहे हैं, जो लोगों को हिंसा के लिए भड़का रहे हैं, उनके खिलाफ डंकापति न तो कुछ बोल रहे हैं, न ही कोई कार्रवाई कर रहे हैं। यह सुनकर धृतराष्ट्र गुस्से से बिलबिलाते हुए बोले, क्या सब चीजों की तिलांजलि दे दी है डंकापति ने? तिलांजलि से संजय को कुछ याद आया। उन्होंने कहा, महाराज, तिलांजलि तो इन्होंने बहुत सारी चीजों की दे दी है। मसलन सबसे पहली तिलांजलि जो दी है वो है शर्म की तिलांजलि, दूसरी तिलांजलि दी है संविधान की, तीसरी तिलांजलि राजधर्म की, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण तिलांजलि जो डंकापति और उनके शागिर्दों ने दी है वह है इनके गुरु अटल बिहारी वाजपेयी की तिलांजलि। धृतराष्ट्र ने कहा, वो कैसे? संजय ने बिना बोले एक वृत्तचित्र चालू कर दिया।
नहीं, चीफ मिनिस्टर के लिए मेरा एक ही संदेश है कि वो राजधर्म का पालन करें। राजा के लिए, शासक के लिए प्रजा प्रजा में भेद नहीं हो सकता।
हम भी वही कर रहे हैं साहब, हम भी वही कर रहे हैं साहब।
संजय जारी थे। अटल बिहारी के राज में सिर्फ एक व्यक्ति को राजधर्म की सीख देनी पड़ती थी। आज डंकापति के राज में उनका हर शागिर्द राजधर्म को तिलांजलि दे चुका है। कहीं दंगा हो, कहीं फसाद हो, सब एक तरफा एक समुदाय के ऊपर बुलडोजर चलाने में लगे हुए हैं। मेरा कातिल ही मेरा मुंसिफ है, क्या मेरे हक में फैसला देगा?
આપણે ઇન્ટરવ્યુ લઈ લઈએ. એસપી સાહેબ છે અને ટીડીઓ છે હાજર.
संजय पूरी रौ में बोल रहे थे। बोले, मध्य प्रदेश में कोई मामा है, इनकी कुर्सी को शाह जी ने एक अदृश्य पलीता लगा दिया है। बीते कुछ महीनों से भयानक असुरक्षित हो गए हैं। आलम यह है कि मध्य प्रदेश में बलवे फसाद पर पाँच ट्वीट मारे, लेकिन एक भी ट्वीट में शांति की अपील, भाईचारे की जरूरत या अमन का पैगाम नहीं है। हर ट्वीट में पहले वाले से ज्यादा बड़ी धमकी। ये आजकल के नेता हैं, लगता है जम्बूद्वीप वाले बाबा की आत्मा घुस गई है। धृतराष्ट्र से कुछ कहते नहीं बन रहा था। उन्होंने बस इतना ही कहा, यह तो बेशर्मी की इंतहा है। संजय ने बेशर्मी शब्द को पकड़ लिया। बोले, बेशर्मी की एक खामी है और एक फायदा है महाराज। खामी यह है कि यह दस शर्मदार लोगों के बीच मौजूद किसी एक बेशर्म के ऊपर ही कारगर होती है। फायदा यह है कि अगर सारे बेशर्म हो जाएं तो किसी को किसी से शर्माने की जरूरत नहीं रहती। फिलहाल इस हमाम में सारे नंगे हैं, इसलिए किसी को किसी से शर्माने की जरूरत नहीं। संजय द्वारा छांटी गई इस आला दर्जे की फिलॉसफी से धृतराष्ट्र का दिमाग भन्ना गया। वह उठे और अंतःपुर को लौट गए। धृतराष्ट्र-संजय संवाद में इस हफ्ते बस इतना ही। पहले रामनवमी, इसके बाद HanumanJayanti को पूरे देश में धार्मिक उन्माद का मौका बना दिया गया। त्योहार से प्यार, मनुहार, उल्लास और भाईचारा खत्म हो गया है। मर्यादा पुरुषोत्तम की आड़ में एक तबके ने बहुत सारी मर्यादाएं तोड़ी। हर जगह एक ही किस्म की घटनाएं और एक किस्म का सरलीकरण देखने सुनने को मिला। मसलन, क्या हिंदू अपने देश में जुलूस या शोभा यात्रा भी नहीं निकाल सकते? लेकिन यह सब इतना सरल नहीं है। योजनाबद्ध तरीके से मुस्लिम इलाकों से जुलूस निकलता है, मस्जिदों के सामने हल्ला मचाया जाता है, भड़काऊ नारे लगाए जाते हैं, फिर इस तरह की घटनाएं भी होती हैं।
जय श्री राम, जय जय श्री राम। पत्थर को भी कर दे पानी।
ये नफरत की पटकथा पर अभिनय करने वाले प्यादे हैं। आपको लगता है कि सिर्फ मुसलमान ही इनके दुश्मन हैं तो आप मुगालते में हैं। उड़ीसा का यह वीडियो देखिए।
यह चौदह अप्रैल का उड़ीसा के बारगढ़ ज़िले का वीडियो है, जहाँ अंबेडकर जयंती मना रहे दलितों पर भगवाधारी गुंडों ने हिंसक हमला किया, क्योंकि वो दलित थे। यह दक्षिणपंथ के दोगलेपन का नमूना है, जो चुनाव के वक्त हिंदू हिंदू भाई भाई करता है, बाकी टाइम जाति देखकर पानी पीता है, दिन देखकर मांसाहार करता है, गोत्र देखकर शादी करता है और दिशाशूल देखकर यात्रा करता है। लेकिन आपको अभी चिंता करने की जरूरत नहीं है। हुड़कचुल्लू एंकर एंकराओं की नींद इन तमाम घटनाओं से नहीं खुलती। इनका इकोसिस्टम तब सक्रिय होता है जब इन अनगिनत उकसावे वाली घटनाओं की कुछ जगहों पर प्रतिक्रिया होती है, कुछ जगहों पर प्रतिरोध होता है। और इसके बाद हुड़कचुल्लू एंकर एंकराएं इस तरह के कुतर्क लेकर सामने आते हैं।
हिंदुस्तान में क्या कुछ इलाके मजहबी इलाके हैं वहां पर नॉन मुस्लिम यानी वहां पर गैर मुसलमान नहीं जा सकता?
ये भाई साहब किसी पहचान के मुहताज नहीं हैं। सिर्फ दो शब्दों में इनकी विराट शख्सियत को समेटा जा सकता है, लेकिन वो दो शब्द इस्तेमाल करके मैं इनका कद छोटा नहीं करूंगा। एक है इनका शो, वहां पर ये हैं हिंदुओं के स्वघोषित प्रवक्ता और बाकी ठहरे भाजपा वाले जो हिंदुओं के स्वयंभू स्वघोषित ठेकेदार हैं। तो जरा इनका सवाल सुनिए।
यानी हिंदू सुरक्षित नहीं है आपके राज के अंदर।
खबरिया चैनलों की दैनंदिन धूर्तताओं में यह सवाल टॉपम टॉप धूर्तता कहा जा सकता है। यही असली इकोसिस्टम है। ये सवाल पूछेंगे हिंदुओं की सुरक्षा का, जवाब में सत्ताधारी पार्टी अपना एजेंडा जोत कर आगे बढ़ जाएगी।
ये जानते हैं क्यों हो रहा है? हमारी सरकार है इसलिए पत्थर चल रहे हैं। जब हमारी सरकार नहीं थी तो दिल्ली में धमाके, श्रीनगर में धमाके, जयपुर में धमाके, अहमदाबाद में धमाके, नागपुर में धमाके, हैदराबाद में धमाके, बनारस में धमाके, लखनऊ में धमाके, बेंगलोर में धमाके, चलती ट्रेन में धमाके, चलती बस में धमाके।
इस धूर्तता के तहत पक्ष और विपक्ष दोनों का स्पेस यही लोग आपस में मिलकर खा जाते हैं और मूल सवाल पर कोई बात ही नहीं होती। आखिर बिना कानून, बिना न्यायिक प्रक्रिया के जिनके घरों पर बुलडोजर चल रहे हैं, उसका जवाब कौन देगा? जो लोग मस्जिदों पर चढ़कर भगवा लहरा रहे हैं वो कौन लोग हैं? जो आए दिन भड़काऊ भाषण दे रहे हैं वो लोग कौन हैं? एक एंकरा है rubika liyaquat, चैनल है एबीपी न्यूज। बंगाल में ममता बनर्जी की जीत के बाद इनके चैनल से भगवा दल ने कन्नी काट ली है। महीनों से सेकेंड हैंड भाजपा विशेषज्ञों से काम चला रही हैं। पहले जो एजेंडाबाजी खुलकर करती थी, अब प्रच्छन्न तरीके से करने को मजबूर हैं। पहले चैनल पर आए इस पैनलिस्ट का यह बयान देखिए।
आपके नोएडा में एक आपके राइवल चैनल के पत्रकार ने रात के 12 बजे से 3 बजे के बीच में बहुत लाउड स्पीकर से जगराते हो रहे थे, वहां जाके रुकवाया।
जिन लोगों ने वहां पे ऑर्गेनाइजर थे, उन्होंने उस जर्नलिस्ट के घर पे सिर्फ जाके उसको मारा ही नहीं, बल्कि उसकी बीवी की साड़ी खींच ली और उसके बच्चे को छह घंटे तक धमकाते रहे।
और अब एंकरा की कुंठा देखिए।
आप वहां मौजूद थे?
इतना दूर पहुंच गया है कि वो आपके घर तक भी आ गया।
और कहाँ मौजूद थे? आप उस पत्रकार के साथ मौजूद थे कि माता के जगराते में मौजूद थे?
यानी आपने भी अगर रात के 12 से 3 के बीच में जब वो लाउड स्पीकर था,
आप बता तो इस तरीके से रहे जैसे आप बिल्कुल वहीं पर मौजूद थे।
इस कहानी का संदेश क्या है? जो तथ्य पूरे देश को पता है, खुद पीड़ित ने लिखकर अपनी आपबीती बयान की है, वह इनको नहीं पता है, या पता भी है तो ये जानना नहीं चाहती, क्योंकि जगराते करने वालों को गुंडई का सर्टिफिकेट उस दल से प्राप्त है जिसकी जी हुजूरी ये दिन रात करती हैं। और जब इस तरह की दुविधाजनक स्थिति में बोलने की मजबूरी हो तो जुबान से अंड बंड ही निकलता है। जरा सुनिए।
ओ शोएब साहब, ऐसा कीजिए आप अपना एक चैनल खोल दीजिए और उन तमाम पत्रकारों के लिए आवाज बुलंद करना शुरू कीजिए।
इसका खामियाजा लोगों को भुगतना पड़ेगा। दूसरी बात मैं कह के अपनी बात खत्म करता हूं। आपको पता है हर साल।
मैडम के जिस्म में सेल्फ एंटाइटलमेंट का विस्फोट हो रहा था, सो खुद ही आईएनबी मिनिस्ट्री के बाबू और थाने के एसएचओ दोनों भूमिकाएं निभाने लगी। चैनल भी यही खुलवाएंगी और लाउडस्पीकर लगाने का परमिशन भी आजकल यही दे रही हैं।
और ऐसा कीजिएगा अपने ऑफिस के बाहर लाउडस्पीकर लगवा दीजिएगा, उसकी आपको मैं छूट दे दूंगी।
घोघा बसंतों की तमाम गदह पचीसियों के बीच बीता हफ्ता कुछ मासूम मूर्खताओं के नाम भी रहा। मसलन इनकी मासूम मूर्खता देखिए।
कौन से नारे दिए? भड़काऊ कौन से नारे मुझे बताइए, कौन से नारे दिए?
और अब मैडम को आप ये वाला वीडियो दिखाइए। भगवाधारियों के इस शानदार भजन गायन के बाद एक और मासूम मूर्खता देखिए।
तीनों मिलाकर भी एक एक मंदिर ऐसा बता दीजिए जो मस्जिद को तोड़ के बनाया गया हो। अतीक रहमान, अगर आपकी जानकारी में तो बताइए।
कम से कम मेरी याद में एक मस्जिद को जरूर तोड़ा गया और पूरा देश मिलकर वहां मंदिर बना रहा है। दिखाइए भाई साहब को ये वाला वीडियो। मासूम मूर्खताओं का एक अध्याय बहन navika kumar ने भी लिखा।
वो तो अपनी कमाई से, टैक्स पेड कमाई से बैठकर अगर कोई बाहर सैर कर रहा है, किसी होटल में बैठा है, तो आपको क्या तकलीफ है?
वाह, कितने उदार विचार हैं। लेकिन अपने ही पैसे पर एक और आदमी कभी कभार घूमने जाता है, उसको लेकर navika kumar के विचार इतने उदार नहीं हैं।
Sorted out Punjab, I've earned my vacation and I'll go for vacation. And the day he returns, bloody, I'm sorry, uh, sorry. Uh, on the day he returns, uh, uh, Punjab, Punjab, uh, you know, is still in the headlines for all.
Oh my God, what word did you use?
इस व्यक्ति के घूमने फिरने का दर्द समय समय पर navika kumar ने दिखाया है। Navika के दर्द की कई व्याख्याएं हो सकती हैं। मसलन क्या उसका खर्च navika kumar के खाते से जाता है या फिर वह घूमने अकेले चला जाता है, इसका दर्द है।
I don't know, यह तो कुछ भी नहीं था। अपने शो के शुरुआत में navika kumar ने जो कारनामा किया, उसके बाद आयरनी बोले तो विडंबना ने कुतुब मीनार के टॉप माले से छलांग मारकर आत्महत्या कर ली। बहन navika kumar ने अंड का बंड बेतुक का ताल मिलाते हुए पंजाबी के महान क्रांतिकारी कवि अवतार सिंह पाश की मशहूर कविता सबसे खतरनाक अपने दर्शकों के सामने ठोंक दिया।
क्रांतिकारी कवि पाश की एक कविता है, सबसे खतरनाक होता है मुर्दा शांति से भर जाना, तड़प का ना होना, सब कुछ सहन कर जाना। लेकिन सब कुछ सहन करने के खिलाफ अगर आवाज उठती है तो उन्हें परेशान हो, बहुत परेशानी होती है, जो इकोसिस्टम का एक हिस्सा रहे हैं।
अवतार सिंह पाश जिन उसूलों के लिए जिए, जिस दुनिया का सपना देखा, जिस क्रांति की वकालत की, उसका navika kumar जैसे एंकर एंकराएं हर दिन धज्जी उड़ाते हैं, उसकी अर्थी निकालते हैं। बहरहाल पाश का जिक्र हुआ है तो उसी कविता का एक हिस्सा मैं आप लोगों को सुनाना चाहता हूं, क्योंकि यह हिस्सा आज navika कुमारों, rubika लियाकतों, सुधीर चौधरियों, Amish देवगनों, अर्नब गोस्वामियों की कारस्तानियों को हर्फ दर हर्फ बयान करता है। सुनिए। सबसे खतरनाक वह आंख होती है जो सब कुछ देखती हुई भी जमी बर्फ होती है,
भड़काऊ नारा क्या दिया जुलूस ने रामनवमी में।
जिसकी नजर दुनिया को मोहब्बत से चूमना भूल जाती है, जो चीजों से उठती अंधेपन की भाप पर ढुलक जाती है, जो रोजमर्रा के क्रम को पीती हुई एक लक्ष्यहीन दोहराव के उलटफेर में खो जाती है। आप देखिए कि आज हर दिन कितने अन्याय हो रहे हैं, लेकिन इन एंकर एंकराओं और खबरिया चैनलों की आंखें बंद रहती हैं। दुनिया को मोहब्बत का संदेश देने की बजाय हर दिन वो नफरत की मिसालें कायम करते हैं। कमजोर की बजाय सत्ता और ताकत के पक्ष में खड़े रहते हैं। अब वक्त है इस हफ्ते की रिपोर्ट का।
लेकिन जो कही जा रही थी बातें कि अंदर में भी सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखा जाएगा, वो मुमकिन हो
कहा कि सरकार ने ट्रेनें तो खोल दी हैं, लेकिन कैसे स्टेशन तक जाएं उसका कोई।
Perhaps thousands of the migrants workers in different groups walking.
के आधार पर ये बदलाव जो है।
इस हफ्ते की रिपोर्ट न्यूज क्लिक से है। हर साल 14 अप्रैल को बाबा साहब भीमराव आंबेडकर की जयंती के मौके पर दिल्ली के संसद मार्ग पर देश भर से उनके अनुयायी इकट्ठा होते हैं, संविधान की शपथ लेते हैं, बाबा साहब के आदर्शों पर चलने की प्रेरणा लेते हैं। पत्रकार भाषा सिंह ने इस अवसर को कवर किया है।
सुनो गौर से भारत वालों, मैं अंबेडकर बोल रहा हूँ, जरा इधर भी ध्यान लगा लो, ज्ञान चचू मैं खोल रहा हूँ, मैं अंबेडकर बोल रहा हूँ। लिंचिंग मॉब कराने वालों, नफरत को फैलाने वालों, झूठे सत्य बनाने वालों, नियत तुम्हारी तोल रहा हूँ, मैं अंबेडकर बोल रहा हूँ। ब्राह्मणवाद अपनाने वालों, फांसीवाद को लाने वालों, वो संविधान जलाने वालों, तुम पर हल्ला बोल रहा हूँ, मैं अंबेडकर बोल रहा हूँ।
नमस्कार, मैं भाषा और इस समय न्यूज़ क्लिक की टीम के साथ मैं खड़ी हूँ देश के संसद मार्ग पर। यहाँ पर मेरे पीछे जो सैलाब आपको दिखाई दे रहा है वह देश के कोने-कोने से आया हुआ है और वह बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का जन्मदिन मनाने के लिए पहुंचा है। साथ ही साथ देश के संविधान में, देश के लोकतंत्र में अपनी आस्था को जताने, अपने परिवार के साथ इसे एक उत्सव के तौर पे मनाने के लिए पहुंचा हुआ है यह जन सैलाब। यह चलन चार पांच दशकों से चल रहा है।
अगले हफ्ते होगी एक और टिप्पणी। newslaundry को सब्सक्राइब कीजिए और गर्व से कहिए, मेरे खर्च पर आजाद हैं खबरें। नमस्कार।